बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ चिकन Pulao Biryani की रेसिपी, जो कि बहुत ईजीएस्ट एंड सिंपलेस्ट वे में आपको मैं बता रही हूँ। आप इसको बीफ या मटन के साथ भी बना सकते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा एरोमेटिक यानी खुशबूदार राइस बनते हैं। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले जिस उन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक एंड शेयर कर दीजिए। चलें आइए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैंने पैन लिया है, एक पॉट, चूल्हा मैंने ऑन नहीं किया था। इसमें मैंने तीन पाव चिकन ऐड कर दी है। उसके बाद गोल धनिया दो टेबल स्पून यानी सूखा धनिया, salt one and half teaspoon या एज़ पर टेस्ट और one teaspoon crush red chilli यानी कुटी हुई लाल मिर्च मैंने ऐड कर दी है। उसके बाद मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ लहसुन के जवे, जो कि मैंने चार अदद लिए थे बड़े वाले, और उनको बीच में से स्प्लिट कर दिया था। इसको मैंने ऐड कर दिया है। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पानी थ्री मग्स के करीब। जितने चावल हैं उतने ही हमने इसमें पानी ऐड करना है। उसके बाद हम इसको ढककर पकाने को रख देंगे। यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ की प्याज ली हैं। क्वार्टर कप मैंने तेल गरम किया है, उसके अंदर मैंने स्लाइस्ड प्याज को डाल दिया है और उसको फ्राई करना है पाँच से दस मिनट के करीब। तो यहाँ तक कि वो बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो जाए तो आधी प्याज मैं निकाल दूँगी। आप चाहें तो ये स्टेप स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद मैं दो टेबल स्पून के करीब लहसुन और अदरक का पेस्ट डाल रही हूँ। फिर खड़े गरम मसाले लेने हैं, पंद्रह से बीस अदद काली मिर्चें, चार अदद लौंग, दो दालचीनी के स्टिक्स और एक तेज़पात। इसको मैं इसमें ऐड कर और 10 से 15 सेकंड हम इसको फ्राई करेंगे। उसके बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे, जो कि है salt as per taste, half teaspoon chilli powder यानी लाल मिर्च का पाउडर, वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर और एक टीस्पून चिकन पाउडर। ये मसाले हम सारे इस मिक्स प्याज के अंदर ऐड कर देंगे। उसके बाद हमने एक अदद बड़े साइज़ का टमाटर लेना है, उसको मैंने रफली चॉप कर दिया है, वो भी इसके अंदर ऐड कर दूँगी। और इसको थोड़ा मिक्स करने के बाद ढक दूँगी ताकि वाटर रिलीज़ हो जाए टमाटर का। और बाद में मैं इसको चम्मच की मदद से मैश कर रही हूँ ताकि ये थोड़े से सॉफ्टन हो जाए। उसके बाद मैं इसमें आधा कप के करीब दही ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो वन फोर्थ कप भी ऐड कर सकते हैं दही को। और इसके बाद मैं इसको थोड़ा सा भूनूंगी दो से चार मिनट के करीब। इसके बाद मैंने यहाँ पर जो चिकन की यखनी बनाई थी वो रेडी हो चुकी थी पंद्रह से बीस मिनट में। और यहाँ पर मैं चिकन इसमें से सारी निकाल के इस मसाले के अंदर ऐड करूँगी।
और उसको मैं भूनूँगी। दो से चार मिनट भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना क्योंकि चिकन अगर हमारी ज़्यादा गल जाएगी तो वो टूट जाएगी। और अब यहाँ पर मैंने स्पेशल मसाला जो है वो बनाना है इसका। यहाँ पर लिया है वन टीस्पून ज़ीरा, चार अदद छोटी इलायची, दो बदियान के फूल यानी स्टार एनाइस, सौंफ का फूल जो होता है, एक बड़ी इलायची और एक टीस्पून के भर के मैंने जायफल जावित्री का पाउडर ले लिया है। आप चाहें तो आधी जायफल और दो स्ट्रैंड्स जो हैं वो आप जावित्री के ले सकते हैं। इनको मैंने पीस लेना है। इस तरह का पाउडर बन जाएगा। तो मैं ये पाउडर इसके अंदर ऐड कर दूँगी और सिर्फ वन टीस्पून के करीब मैं बचा लूँगी। अब इसको अच्छी तरीके से हम एक से दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे। उसके बाद यखनी को मैंने छान लिया था, अब मैं वो ऐड कर रही हूँ। अब यहाँ पर मैं हरी मिर्चें ऐड करूँगी, चार से पाँच अदर, जिसको मैंने बीच में से स्लिट करा हुआ है। यहाँ पर मैंने चावल लिए हैं, जिसको मैंने नमक डाल के उबाला है। सिर्फ मैंने एक से दो बॉयल दिए हैं, चावलों को ज़्यादा गलाना नहीं है, तीन के नहीं हमें उसमें रखनी है। अब ये सारे चावल मैं इस चिकन के ऊपर स्प्रेड कर दूंगी। उसके बाद जो बची हुई हमारी गोल्डन ब्राउन प्याज थी वो मैंने इस पर स्प्रिंकल कर दी है। उसके बाद जो बचा हुआ मेरा मसाला था वन टीस्पून के करीब, वो भी मैं इस पर स्प्रिंकल कर दूंगी, जो कि pulao biryani का स्पेशल मसाला था। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ फूड कलर ऑरेंज, और आपकी मर्ज़ी है, आप चाहें तो नीचे की साइड पे भी डाल सकते हैं। लास्टली मैं इसमें केवड़ा वाटर ऐड कर रही हूँ, जो कि मैंने दो से तीन टेबल स्पून के करीब डाला है। इसके बाद मैंने ढक दिया है। पाँच मिनट तेज़ आंच पे पकाएंगे। उसके बाद पंद्रह से बीस मिनट हम बिल्कुल धीमा आंच पे दम पे रखेंगे। अब यहाँ पर स्टार्ट करते हैं रेड रायते की रेसिपी। तो यहाँ पर मैंने जवे लिए हैं लहसुन के छः से आठ अदद, एक टीस्पून नमक लिया है, एक टीस्पून ज़ीरा लिया है और
बीस से पच्चीस गोल लाल मिर्च।
जिनको मैंने पानी में भिगो दिया था दस मिनट के करीब, और ग्राइंडर में इसको मैं हल्के से पानी के साथ गाढ़ा पेस्ट बना दूंगी। और अब मैंने यहाँ पर दही लिया है आधा पाव के करीब, उसमें मैं थोड़ा सा दूध डाल रही हूँ, इससे आपका दही खट्टा नहीं होता। तो आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से जितना दही लें उसमें थोड़ा सा दूध ऐड करके उसको पतला कर लीजिए। अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ इसी दही के अंदर दो टेबल टी स्पून भर के ये लाल चटनी, और मुझे थोड़ी कम लग रही थी तो मैंने एक टीस्पून और भर के डाल दिया था इस रायते के अंदर चटनी को। अब यहाँ पर मैं नमक ऐड कर रही हूँ, आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से ऐड कर सकते हैं। आखिर में मैं यहाँ पर हाफ़ टी स्पून पेपरिका पाउडर या फिर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मेरा रेड रायता जो है तैयार हो चुका है। लीजिए, यहाँ पर बहुत ही खुशबूदार सी चिकन pulao biryani तैयार हो चुकी है। उम्मीद है ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and अल्लाह हाफिज़।